दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूं उस काम में लगाएं इसी तरह से अपने स्वैंपाध धर के नजबीक में एक बहुत अच्छी आउशद है जिसको आप चाहें तो उप्योग कर लीजिए आपके पास थोड़ी भी जमीन है तो उसमें वो लगा सकते हैं वो है पालक और एक है मैथी इसको भाजी पाले के रूप में आप सब उप्योग करते हैं ये दोनों ही अधरूट है मैथी और पालक का सबसे रक्त को तेजी से बढ़ाना शरीर में जिनको भी शरीर में रक्त अल्पता जिसको अंग्रेजी में कहते हैं एनीमिया फून बनना कम हो गया है शरीर में रक्त की कमी आ गई है किसी भी कारण से फून नहीं बन रहा है शरीर में रक्त की कमी है उनको सबसे अच्छा है मेंथी का रस और पालक का रस देना शुरू कर दीजिए जूस के रूप में दे दीजिए बहुत अच्छा काम करता है नहीं तो सीधे पत्ते चबाके खाने को दे दीजिए तो भी काम करता है शरीर में रख्ट की मात्रा तेजी से बढ़ाने की सबसे जादा ताकत जिन्मे हैं, उन में से ये एक है पालक और में थी, इसा होता है, लेकिन सभी को नहीं होता, जिनको शरीर में पहले से एक खराब बीमारी हो, बार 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 संदास लगने की, उनको ये ना खाए तो अच्छा है, एक ही लोग है जिनको ये नहीं खाना चाहिए, जिनको बार बार संदास जाने की तकलीफ हो, जिनकी लार्ज इंटेस्टाइन थोड़ी सी बढ़ गई हो, उसमें थोड़ा एक्सपेंशन आ गया हो, उनको पालक और में थी से बचना चाहिए, और और एक लोगों को बचना चाहिए, जिनको मूत खड़ा है, किटी में हो या गॉल पालक खाने से बचना चाहिए, बाकी कोई भी इसको खा सकते है, इस्त्री भी खा सकते हैं, पुरुष भी खा सकते हैं, बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं, और जिनको संदास नहीं आती है, आसाली से पेट साफ नहीं होता है, उनके लिए तो सबसे पालक की भाजी रोज खाईए, मेथी की भाजी रोज खाईए, मेथी की भाजी जितने दिन मिलती है उतने दिन खाईए, कम से कम साल में तीन चार महिने तो मेथी मिलती ही है, कम से कम साल में तीन चार महिने पालक तो मिलता ही है, तो भोजन लंच में पिया तो डिनर में एक ब तो बहुत अच्छी है, सस्ती मिलती है, जादा महंगी नहीं और घर में भी लगा सकते हैं, थोड़ा भी आपके पास अगर खेट है, घर के आजू-बाजू में थोड़ा भी तो वहां पर आसानी से पालक लगाए जा सकता है, मैती लगाई जा सकते हैं, ये मैती और पालक बह बहुमुत्रता, बहुमुत्रता मने, बार बार पेशाप जाना, बार बार लगवी के लिए जाना, बार बार लगवी के लिए जाना, एक तास में दो तीम बार लगवी के लिए चले जाएं, रात में या दिन में, ऐसी बीमारी को बहुमुत्रता कहते हैं, इस बीमारी की सबसे अच्छी आउशद है पालक और मेंथी जिनको सबे रही सो कर उठने से बहुत चक्कर आते हो उनके लिए भी सबसे अच्छी आउशद है पालक और मेंथी शरीर में रक्त के दूशन से कोई बीमारी जिनको बार बार होती हो उनके लिए भी सबसे अच्छी आउशद है पालक और मैथी और आखरी जिनको डाइबिटीज है उनके लिए तो ये सरवोगसा मौशद है डाइबिटीज के हर एक मरीज को रोज मैथी खानी चाहिए बाजी के रूप में रोज पालक खाना चाहिए जितना जादा मैथी और पालक की बाजी खाएंगे उसकी जिल्दी डाइबिटीज आपके शरीर से खतम हो जाएंगे